नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना दोस्त अमित शर्मा। आज की इस वीडियो के अंदर हम डीकोड करने वाले हैं इंडियन ऑनलाइन यूनिवर्सिटीज़ को। आपने पिछले 2-3 साल के अंदर एक चीज़ देखी होगी कि जो ऑनलाइन एजुकेशन है इसको बहुत ज़्यादा जो है हाइप मिला है, बहुत ज़्यादा बूम मिला है और बहुत सारी ऑनलाइन यूनिवर्सिटी जो है इंडिया के अंदर आ गई हैं जो कि ऑनलाइन के अंदर अपने कोर्सेज को ऑफर कर रही हैं। सेवरल टाइप के कोर्सेज हैं जिनको वो ऑफर कर रही हैं, लेकिन सभी यूनिवर्सिटी जो है एक जैसी नहीं है, सभी यूनिवर्सिटी इक्वल नहीं है। अगर आपको जो है ऑनलाइन के अंदर एडमिशन लेना है तो आपको कुछ पॉइंट्स हैं जिनको ध्यान में रखना है और अपने लिए एक राइट चॉइस बनानी है। आज की इस वीडियो के अंदर हम गहराई से समझने वाले हैं कि अगर आपको किसी यूनिवर्सिटी को ऑनलाइन मोड के लिए चूज करना है तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले जो हमें चीज़ देखनी है वो है एक्रेडिटेशन और रिकॉग्निशन ऑफ यूनिवर्सिटी। कोई भी यूनिवर्सिटी ऑनलाइन के अंदर कोर्सेज ऑफर कर रही है तो उसके पास रिकॉग्नाइजेशन होना चाहिए फ्रॉम रेगुलेटरी बॉडीज से। अगर मैं बात करूं सबसे पहले तो यूनिवर्सिटी जो है यूजीसी से रिकॉग्नाइज्ड होनी चाहिए। नेक्स्ट से उसका एक्रेडिटेशन होना चाहिए। अगर ऑनलाइन के अंदर ऑफर कर रही है तो 3.26 के ऊपर उसका स्कोर होना चाहिए। NIRF के अंदर टॉप 100 के अंदर होनी चाहिए। एंड सबसे इंपॉर्टेंट ऑनलाइन एजुकेशन ऑफर करने के लिए कि यूनिवर्सिटी जो है डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो से अप्रूव्ड होनी चाहिए एंड जो कोर्सेज वो ऑफर कर रही है वो भी डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो से अप्रूव्ड होने चाहिए। एंड अगर वो MBA और MCA से कोर्सेज कर रही है तो AICTE से अप्रूव्ड होनी चाहिए। तो ये रिकॉग्निशन होता है, एक्रेडिटेशन होती है, चाहे NIRF से हो चाहे ग्लोबल रैंकिंग्स हो, ये आपकी जो डिग्री आपको मिलने वाली है उसको वेटेज देती हैं, आपकी क्रेडिबिलिटी को बढ़ाती हैं। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, जिस भी यूनिवर्सिटी के अंदर आप जा रहे हो तो वो कितनी क्रेडिबल है, क्या रिकॉग्निशन है उसके पास, कितनी रैंकिंग्स है, आपको इन चीज़ों को जरूर चेक करना है। सेकंड चीज जो आपको ध्यान में रखनी है वो है कोर्सेज जो यूनिवर्सिटीज ऑफर कर रही है। अगर मैं बात करूं यूनिवर्सिटीज के ऑफलाइन कोर्सेज का तो वहां पे वैरायटी ऑफ कोर्सेज आपको मिलते हैं, लेकिन जहां पे ऑनलाइन कोर्सेज का बात होता है तो वहां पे आपको बहुत ही लिमिटेड कोर्सेज मिलते हैं, क्योंकि बहुत ही लिमिटेड जो डिसिप्लिन्स हैं उनको अप्रूवल मिलता है ऑनलाइन के अंदर आने के लिए। तो अगर मैं बात करूं इसके अंदर जो ट्रेडिशनल मिलते हैं, मैनेजमेंट के हैं, कंप्यूटर एप्लीकेशंस के हैं, इस टाइप के कोर्सेज आपको मिलते हैं। तो आपको ये चीज़ ज़रूर चेकआउट करनी है कि जिन कोर्सेज के अंदर जा रहे हो तो उनको अप्रूवल है डिस्टेंस एजुकेशन ब्यूरो का या नहीं है। साथ में आपको जो स्पेशलाइजेशन मिल रही है वो आपके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग है, आपके करियर गोल्स के अकॉर्डिंग मैच कर रही हैं नहीं कर रही हैं, क्योंकि बहुत सारी स्पेशलाइजेशन जो ऐसी मिलेंगी आपको जो कि सभी यूनिवर्सिटीज के अंदर नहीं मिलेंगी। तो आप ऐसी यूनिवर्सिटीज फाइंड आउट करो जो आपके करियर गोल्स को पूरा कर रही हो, आपको अपॉर्चुनिटीज अच्छी लेके आए आपके करियर के अंदर, एंड जो सर्टिफिकेशन है वो आपकी ग्रोथ में हेल्प करे। तो ऐसी यूनिवर्सिटीज आपको फाइंड आउट करनी है।
थर्ड थिंग जो आपको चेकआउट करनी है वो है फैकल्टी एंड स्टूडेंट सपोर्ट। अब फैकल्टी किसी भी यूनिवर्सिटी का, किसी भी एजुकेशन के अंदर या क्वालिटी एजुकेशन के अंदर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जो भी करिकुलम आपका बनता है उसका डिलीवरी जो रहता है वो कितना एफिशिएंट तरीके से हो रहा है, जो क्लासेस आपकी लग रही हैं, क्योंकि ऑनलाइन के अंदर आपकी क्लासेस जो है वो ऑनलाइन तरीके से रहती हैं, लेकिन जो फैकल्टी आपकी क्लासेस ले रही है वो कितना एफिशिएंटली आपको समझा रही है, आपको डिलीवर कर रही है क्लासेस को। एंड जो स्टूडेंट सपोर्ट रहता है स्टाफ से, चाहे वो अकेडमिक्स को लेकर के चाहे किसी और प्रॉब्लम को लेकर के हो, तो वो सपोर्ट कितना स्टूडेंट को मिल रहा है ऑनलाइन एजुकेशन के अंदर भी, क्योंकि यहाँ भी आपको वर्चुअली ही इंटरेक्ट करना होता है। आपको जो असाइनमेंट्स हैं वो कोलैबोरेटिव मिल रही हैं, आपको प्रोजेक्ट्स किस तरीके से मिल रही हैं, आपको नेटवर्क की अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं नहीं मिल रही हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको चेकआउट करनी है, क्योंकि स्टूडेंट सपोर्ट ऑनलाइन के अंदर बहुत ज़रूरी है। क्योंकि सोलो आप तो इनरोल करते हो लेकिन आपका जो बैच रहता है वो वर्चुअली रहता है, तो आपको इस चीज़ को ज़रूर चेकआउट करना है कि आपका जो फैकल्टी है वो किस टाइप का है, कितना सपोर्टिव है एंड आपको कितना सपोर्ट मिलने वाला है किस कॉलेज को ज्वाइन करने से पहले। नेक्स्ट फोर्थ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है टेक्नोलॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर या फिर लर्निंग प्लेटफॉर्म जिसको बोल सकते हैं। अब ऑनलाइन जो स्टडी है वो आपका कंप्लीटली ऑनलाइन तरीके से ही होने वाला है। यहाँ पे जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो हैवीली रिलायबल होती हैं टेक्नोलॉजी के ऊपर ही। आपका लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम हो गया, आपके एग्जामिनेशन हो गया, आपका एडमिशन प्रोसेस, आपकी सपोर्ट या आपकी जो भी चीज़ें रहती हैं वो सारी ऑनलाइन ही होने वाली है। तो आपको ये चीज़ चेकआउट करनी है कि किस तरीके से आपका स्टडी होने वाला है। ऐसा तो नहीं है कि आपको बस एक पीडीएफ थमा दिया हाथ में और पढ़ लो खुद से, ठीक है। तो कितना इंटरेक्टिव टूल्स आपको मिलने वाले हैं अपनी स्टडी को लेकर के, आपकी असाइनमेंट्स को लेकर के, आपके प्रोजेक्ट्स को लेकर के, आपके एग्जामिनेशन किस तरीके से होने वाले हैं, आपको कितना स्मूथली चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, आपको डाउट है, वो किस तरीके से आपका क्लियर होने वाला है, वो सारी चीज़ें आपको चेकआउट करनी है कि टेक्नोलॉजी किस टाइप का यूज़ कर रही है। तो ये चीज़ आप जो है एडमिशन लेने से पहले ही क्लियर कर लेना है कि अगर आप जो है एडमिशन ले रहे हो किसी यूनिवर्सिटी के अंदर तो आपको किस तरीके से जो है 2 साल 3 साल का जो आपका करिकुलम रहेगा वो किस तरीके से डिलीवर होने वाला है। एंड फिफ्थ पॉइंट रहता है आपका एलुमनाई स्टोरीज। जो भी यूनिवर्सिटीज के अंदर आप जा रहे हो तो चाहे वो ऑफलाइन के अंदर हो चाहे ऑनलाइन के अंदर हो, यहाँ पे एलुमनाई बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि यही होता है कि जो आपको एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं आप लोगों के साथ, जो रियल टाइम एक्सपीरियंस रहता है कि किस टाइप से उनका एक्सपीरियंस रहा यूनिवर्सिटी का करिकुलम किस टाइप से रहा एंड जो सपोर्ट रहा वो किस टाइप से रहा, या ओवरऑल यूनिवर्सिटी का सेटिस्फेक्शन है वो एलुमनाई ही आपको बता सकते हैं। तो इससे बेटर है कि आप यूनिवर्सिटी में एनरोल करने से पहले जो है उस एलुमनाई नेटवर्क के ऊपर या स्टूडेंट रेटिंग को जरूर चेक करें। यहाँ पे दोस्तों ये 5 पॉइंट है जिनको आपको जरूर ध्यान में रखना है किसी यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लेने से पहले। अब इन पॉइंट्स को अगर आप डिटेल में देखना चाहते हो या इन पॉइंट्स के जैसे 30 से ज़्यादा पैरामीटर्स को चेकआउट करना चाहते हो तो आप जो है कॉलेज विद्या का हेल्प भी ले सकते हो। अब कॉलेज विद्या एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको हेल्प करता है आपके लिए राइट online university चूज करने में, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है इंडिया की 100 से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ का लिस्टिंग मिल जाता है, जहाँ पे आप उनको कंपेयर कर सकते हो 30 से ज़्यादा पैरामीटर्स के ऊपर, चाहे फिर उनके अप्रूवल्स हों, रैंकिंग्स हों, फी स्ट्रक्चर हो, करिकुलम हो या फिर सपोर्ट हो एंड और भी बहुत सारे पैरामीटर जिनको आप चेकआउट कर सकते हो।
यहाँ पे आप जो है यूनिवर्सिटी को आपस में कंपेयर कर सकते हो। एंड अगर आपको लगता है कि आपको किसी से बात करना है, किसी से सपोर्ट लेना है, तो आप इनकी पर्सनल काउंसलिंग भी ले सकते हो या फिर डायरेक्ट यूनिवर्सिटी ऑफिशियल से भी बात कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर मिल जाती हैं, जहां से आपको कंप्लीट डिटेल्स मिल जाता है यूनिवर्सिटी का। तो अगर आप जो है अपने लिए ऑनलाइन यूनिवर्सिटी फाइंड आउट कर रहे हैं तो आप जो है कॉलेज विद्या का हेल्प ले सकते हो। कॉलेज विद्या का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, वहां से आप जो है इनकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो या फिर इनका ऐप इंस्टॉल कर सकते हो। तो दोस्तों ये था वीडियो इंडियन ऑनलाइन यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर कि आपको कैसे जो है उनको चूज करना है। I hope video आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगा हो वीडियो तो शेयर जरूर कीजिएगा, वीडियो को पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और इसी टाइप की करियर कोर्सेज और कॉलेज से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हो तो कमेंट बॉक्स के अंदर मेंशन कर सकते हैं, चैट लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। मैं मिलता हूं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टिल then, जय हिंद।